दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा 2.0 में इस बार आपको जो एग्जाम पैटर्न है वो काफ़ी बदला हुआ सा मिलेगा। बहुत सारी चीज़ें जो कि बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, इसके अभाव में हो सकता है कि आपको एग्ज़ाम में ही काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़े। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली बार यानी कि शिक्षक भर्ती परीक्षा पहली बार जब हुई थी तो उसमें कुल मिला के दो पेपर हुए थे। भाषा अर्था का पेपर अलग था और साथ ही साथ जो जीएस और आपका सब्जेक्ट होता है ना, उसका जो पेपर था वो अलग था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार आपको बता दें कि आपका सिर्फ एक ही पेपर होना है और सारे प्रश्न जो होंगे वो ऑब्जेक्टिव रहेंगे, वस्तुनिष्ठ रहेंगे और कुल मिला के 150 प्रश्न आपके क्वेश्चन पेपर में रहेंगे। क्वेश्चन पेपर तीन भागों में बटा रहेगा, भाग एक, भाग दो और भाग तीन। भाग एक, इसमें 30 प्रश्न होंगे, ये भाषा अर्था का पेपर होगा जिसमें 8 प्रश्न अंग्रेजी से होंगे जो कि सबके लिए अनिवार्य होंगे। 22 प्रश्न हिंदी से या उर्दू से या बांग्ला से होंगे। सभी को जोड़ लेंगे तो 30 प्रश्न बन रहे हैं। 30 प्रश्नों में कम से कम 9 प्रश्न आपके बिल्कुल सही होने चाहिए। याद रखिए कि यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए 9 अंक ले आना कोई भी मुश्किल काम नहीं है। लेकिन 9 अंक से कम अगर कोई अभ्यर्थी ले आता है तो उसका पार्ट टू पार्ट थ्री जांचा नहीं जाएगा। याद रखिए कि ये जो पार्ट वन है ये क्वालिफाइंग है, आपकी जो फाइनल मेरिट बनेगी वो भाग दो और भाग तीन के आधार पर बनेगी। भाग दो जो होगा इसमें 40 प्रश्न होंगे, ये सामान्य अध्ययन के प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे। इसमें प्राथमिक गणित, मानसिक क्षमता परीक्षण, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल और पर्यावरण से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर प्राथमिक गणित, मानसिक क्षमता परीक्षण, सामान्य जागरूकता, आप यहाँ पर देख सकते हैं सिलेबस जो है ना वो स्टेटिक से ज़्यादा है, तो आपको जो है स्टेटिक पर बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। जो प्रीवियस ईयर का, जो प्रीवियस ईयर के आपके क्वेश्चन पेपर हैं उसको आपको ठीक से देखना पड़ेगा, नहीं तो फिर कोई चूक हो जाएगी तो फिर आगे चलकर इसका खामियाजा भी आपको ही भरना पड़ेगा। तो मैक्सिमम अंक जो हैं वो आपको पार्ट टू और पार्ट थ्री में लेकर आने हैं। पार्ट थ्री में क्या होगा कि मध्य विद्यालय के अध्यापकों के लिए एक विषय पत्र है और उम्मीदवारों द्वारा इन पत्रों में से किसी एक पत्र का चुनाव फॉर्म भरते समय ही आप कर लेंगे। जैसे कि अगर आप कक्षा छः सात आठ के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो गणित और विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, उर्दू, संस्कृत तथा अंग्रेजी में से कोई भी एक पेपर आप चुनेंगे, उसी से संबंधित 80 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर आपकी जो फाइनल मेरिट बननी है वो 120 अंकों के आधार पर बननी है। लेकिन आपको भाषा अर्हता वाला जो भाग है इस पर आपको बहुत ही सावधानी से काम करना होगा। फ्रेंड्स, इसके अलावा पिछली बार जो टाई ब्रेकर का रूल था उसमें और इस बार के नए नियम में काफ़ी बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि शिक्षक नियुक्ति के पहले चरण में अंक समान होने की स्थिति में सबसे पहले आवेदकों की उम्र पर विचार किया जाता था और समान होने की स्थिति में अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार नाम को प्राथमिकता दी जाती थी। लेकिन इस बार पार्ट थ्री में विषय रखने वाले अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी।
तो प्रश्नों में प्राप्त अंकों को एक पैमाने के रूप में उपयोग किया जाएगा और जिन लोगों को विषय में अधिक अंक मिले हैं उनका चयन किया जाएगा। तो किसी विषय में समान अंक होने की स्थिति में भाग एक के क्वालिफाइंग भाग में प्राप्त अंकों को आधार माना जाएगा और अधिक अंक प्राप्त करने वाले का चयन किया जाएगा। यदि अंक समान है और उम्र भी समान है तो नाम के पहले अंग्रेजी अक्षर को मेरिट सूची में जगह दी जाएगी और उसका चयन हो जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ बड़े नियम हैं, यानी कि आप जिस भी खंड में जो कुछ भी कर रहे हैं अपनी पूरी क्षमता से करें, अच्छे से अच्छा करें, क्योंकि हर भाग कहीं ना कहीं आपकी किस्मत को डिसाइड कर सकता है। और यहाँ पर तो आपको पता ही है कि अपीयरिंग कैंडिडेट के लिए फ़िलहाल अभी तक कोई भी अवसर नहीं है, तो अपीयरिंग कैंडिडेट जो हैं वो परीक्षा नहीं दे पाएंगे, ये बात यहाँ पर स्पष्ट लिखी गई है। बीएड डीएलएड अपीयरिंग है या फिर सीटीटी अपीयरिंग है, ऐसे अभ्यर्थियों को मौका यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो दोस्तों ये थी पूरी रिपोर्ट और उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको एग्जाम में काफ़ी लाभ मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.